इसके पिछले क्लास में हमने आपको जो है फॉर के बारे में बताया था, पहला लूप था। आज हम दूसरा लूप पढ़ेंगे जिसका नाम होगा do while. Do while का यूज़ हम कैसे करेंगे, इसका सिंटेक्स आप देखिएगा। आपको यहाँ लिखना होगा do while, do while, और यहाँ पे आपको देना होगा कंडीशन, किस तरह का कंडीशन आप यूज़ कर रहे हो, और यहाँ पे आपको लूप बॉडी देनी पड़ेगी, जो भी आप लूप में देना चाहते हो लूप बॉडी क्या होगी। और लूप बॉडी के बाद यहाँ पे आपको जो है लास्ट में इंड डू लगाना पड़ेगा। जैसे आपने इंड फॉर किया था वैसे ही आपको इंड डू भी लगाना पड़ेगा। तो आइए इस पर हम एक क्वेश्चन लिखते हैं और आपको समझाते हैं। पहले इसको नोट कर लीजिए। पहला आपने फॉर के बारे में पढ़ा था, अभी हम do while के बारे में बता रहे हैं। अगला लूप होगा लूप। तो FoxPro में आज की क्लास में हम आपको लूप, दूसरा लूप बताने जा रहे हैं। इसके पहले हम आपको फॉर लूप के बारे में बताए थे, उसी तरह आपको यहाँ पे do while loop का इस्तेमाल करना है और प्रोग्राम को लिखना है। सिंटेक्स आप देख सकते हैं, do while का इस्तेमाल करेंगे, कंडीशन का प्रयोग करेंगे, लूप बॉडी आपको लिखना होगा। लूप बॉडी में आप जो प्रिंट करना चाहते हो और यहाँ पे do while को आपको एंड डू करना पड़ेगा। तो आइए इस पर हम एक क्वेश्चन को राइट करते हैं और देखते हैं कि ये प्रोग्राम के अंदर कैसे काम करता है। 25 के नाम से हम फाइल को ओपन करते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि F twenty five dot P R G नाम से फाइल ओपन हो चुकी है। अब इसके अंदर हम कोड को राइट कर लेते हैं, कोड को हम लिख लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रोग्राम को हमने लिख लिया है और इस प्रोग्राम में हमने कहा कि आप नंबर को इनपुट करिए और उस नंबर को आप सम करके बताइए। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हमने सेट ऑफ का प्रयोग किया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे हमने क्लियर फार्मूले का यूज़ किया है और यहाँ पे स्टोर किया है जीरो को एन और यस के ऊपर, यानी एन की और यस की स्टार्टिंग वैल्यू क्या है, जीरो है। आप देखिएगा यहाँ पे इनपुट दे रहे हैं और इनपुट में कहा जा रहा है कि इंटर नंबर। मान लीजिए यहाँ पे हमने एन की वैल्यू इनपुट किया, एन की वैल्यू हमने डाला फाइव सिक्स फोर, यानी जो संख्या आप इनपुट कर रहे हैं उनको ये क्या करे, उनको ये सम करे, उनको ये जोड़े। अब देखना कैसे जोड़ेगा। मैनुअल की बात करें तो five plus six plus four is equal to कितना, फिफ्टीन। ये जोड़ के बताया कि पंद्रह होगा। कैसे जोड़ेगा वही चीज़ समझना है आपको। प्रोग्राम को जब आप रन कराएंगे तो आपसे कहेगा कि इंटर करें नंबर को, तो मान लीजिए एन की वैल्यू आपने इनपुट कर दिया फाइव सिक्स फोर, यानी फाइव हंड्रेड सिक्सटी फोर को आपने इनपुट किया।
अब देखिए हमने कहा कि लूप चलेगा और लूप कब तक चलेगा, do while not n equal to zero, यानी जब तक कि एन का मान क्या हो जाए, जीरो ना हो जाए, तब तक ये लूप चलेगा। हर लूप का एंड हमने देखा है, फॉर में भी देखा था कि I equal to one to ten, यानी आई का मान क्या हो, वन से स्टार्ट हो और टेन जाके, टेन पे जाके खत्म हो। वैसे ही हर लूप का एंड होना जरूरी है, क्योंकि लूप जब टूटेगा नहीं, ब्रेक नहीं करेगा, तो वो प्रोग्राम खत्म नहीं करने देगा, यानी आपको आउटपुट मिलेगा ही नहीं, या अगर कोई आउटपुट दिया है तो लगातार वही आउटपुट आपको देता चला जाएगा। इसलिए लूप का टूटना भी जरूरी है। तो यहाँ पे कहा गया कि n का मान जब तक जीरो ना हो जाए तब तक ये लूप क्या हो जाए, लूप चलता रहे। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे x का मान क्या होगा, x is equal to, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे n मॉडुलस टेन, यानी x की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे फोर। फोर कैसे होगी आपको समझना है कि अगर आप पाँच सौ चौंसठ में, चौंसठ में अगर आप दस से भाग दीजिएगा तो कितना होगा बाबू, टेन फाइव ज़ा, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी और टेन सिक्स ज़ा, टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी, यहाँ पे शेष कितना बचा, बस वही x का मान निकला है। यानी यहाँ पे हमने बोला है कि x equal to n modulus ten, मतलब ये क्या निकालेगा, शेषफल निकालेगा। चार वहां मिल चुका है। अब कहा गया कि s equal to s plus x, s का मान पहले क्या था, जीरो था, तो जीरो प्लस एक्स, s का मान कितना होगा, जीरो प्लस एक्स यानी फोर इक्वल टू फोर। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो फार्मूला यूज किया जा रहा है n equal to integer फार्मूले का इंटीजर फंक्शन का इस्तेमाल किया गया है, यानी n बाई टेन लिखा गया है। अब ध्यान दीजिएगा अगर आप पाँच सौ चौंसठ में दस से भाग देंगे तो ये क्या आएगा, छप्पन दशमलव चार होगा, होगा ना। चूंकि आपने इंटीजर फंक्शन का इस्तेमाल किया है इसलिए दशमलव मान को वो छोड़ देगा, दशमलव मान को छोड़ देगा और केवल पूर्णांक मान को ही क्या करेगा, शो करेगा। इसलिए यहाँ n का मान कितना हो जाएगा, n का मान हो जाएगा 56। अभी भी देख सकते हैं कि n का मान जीरो नहीं हुआ है, अंदर आने देगा। और फिर x का मान कितना हो जाएगा, x का मान हो जाएगा यहाँ पे, x का मान हो जाएगा सिक्स, तो s का मान कितना हो जाएगा, s equal to s plus यानी फोर प्लस x यानी सिक्स इक्वल टू टेन। अब देखिए n का मान कितना हो जाएगा, n का मान इंटीजर n बाई टेन यानी n का मान हो जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स यानी फाइव, पाँच दशमलव छः होगा। पाँच दशमलव छः में पूर्णांक मान को लिया जाएगा, पाँच केवल ले लेगा, छः को छोड़ देगा, यानी पाँच हुआ। x का मान कितना हो जाएगा, x का मान पाँच ही होगा, क्योंकि याद रखें जब n में यानी पाँच में जब टेन से भाग दीजिएगा तो भाग नहीं जाएगा, वही संख्या क्या होगी, शेष होगी। तो क्या होगा, s equal to s यानी ten plus five is equal to यहाँ देखिएगा फिफ्टीन।
अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एन का मान यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो। कैसे ज़ीरो होगा बाबू? पाँच में जब दस से भाग दीजिएगा तो ज़ीरो पॉइंट फाइव होगा, दशमलव मान को छोड़ देगा इंटीजर, और केवल पूर्णांक मान को लिया जाएगा, ज़ीरो ले लेगा। और कहा गया देखिए कंडीशन में कि ये लूप कब तक चले, जब तक कि एन का मान ज़ीरो ना हो जाए। अब एन का मान ज़ीरो हो चुका है, यस का मान कितना निकला है, यस का मान 15 निकला है। देखिए यहाँ पे इंड डू डू हमने do while का इस्तेमाल किया है, तो इंड डू का भी हमने यहाँ पे प्रयोग किया, और इंड डू जब ये लूप टूट जाएगा, बंद कर देगा, जब एन का मान ज़ीरो होगा तो ये लूप टूट जाएगा। और यहाँ पे सम ऑफ डिजिट्स में यस का जो मान आया है, यस का मान कितना आया है, फिफ्टीन, फिफ्टीन आया है, यही आपको आउटपुट में मिल जाएगा। तो आइए इस प्रोग्राम को एक बार हम रन करते हैं और इनपुट करके देखते हैं कि आउटपुट हमें 15 मिल रहा है कि नहीं। तो क्लोज करते हैं। प्रोग्राम को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू को आप प्रेस करिएगा। यहाँ पे आप लिखिएगा डू और एफ एफ ट्वेंटी फाइव लिखिएगा और इंटर करिएगा। यहाँ आपसे पूछ रहा है कि आप नंबर को इनपुट करिए। तो चलिए हम नंबर में वही संख्या लेते हैं, फाइव सिक्स एंड फोर। हमने कहा कि सम ऑफ डिजिट्स, जो संख्याएं आप इनपुट करो उसका क्या करे, वो सम निकाले। अब देखिए जैसे हम इंटर करेंगे, इंटर करेंगे यहाँ पे हमें आउटपुट मिल चुका है, 15 हमें आउटपुट के रूप में दे दिया है। तो आपने देखा कि डू वाइल का यूज़ आपको कैसे करना है और कैसे डू वाइल के द्वारा से हमने आपको बताया कि आप सम ऑफ डिजिट्स निकाल सकते हो। तो ये क्वेश्चन आप स्क्रीनशॉट कर सकते हो, जिसमें आप किसी भी संख्या को इनपुट करने के बाद उसका सम क्या होगा वो आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो डू वाइल के लिए हमने पहला एग्जाम्पल दिया है, आप इसको नोट कर लीजिए।